नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर वरुण प्रभा और स्वागत करती हूं आप सभी लोगों का अपने इस चैनल पर। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि जो Liver Function Test का रिपोर्ट होता है, लैब रिपोर्ट, उसको कैसे पढ़ें, उसको कैसे समझें। तो सबसे पहले थोड़ा सा समझ लेते हैं कि liver क्या होता है। liver एक हमारे शरीर में सॉलिड ऑर्गन होता है जो कि बहुत सारे वाइटल फंक्शंस को परफॉर्म करता है, जैसे कि हमारे शरीर से टॉक्सिन्स को रिमूव करता है, ब्लड सप्लाई को मेंटेन करता है, उसके अलावा कई सारे एंजाइम्स को रेगुलेट करता है। तो N number of vital functions है जो कि हमारा liver परफॉर्म करता है। और जो ये टेस्ट होता है Liver Function Test या फिर LFT, ये टेस्ट किया जाता है liver की हेल्थ को स्क्रीन करने के लिए, liver से जुड़ी हुई बीमारियों की स्क्रीनिंग के लिए, या फिर वो बीमारियां जो liver की हैं और पहले से पता हैं उसको मॉनिटर करने के लिए, जो दवाइयाँ दे रहे हैं हम liver की बीमारियों में उसके मॉनिटरिंग के लिए करते हैं। सिरोसिस है, हेपेटाइटिस है, इसकी प्रोग्रेशन के लिए, या फिर क्या कंडीशन है, liver का हेल्थ कैसा है, ये सारी चीज़ें हम Liver Function Test के द्वारा ही मॉनिटर करते हैं। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि जो लैब रिपोर्ट आती है Liver Function Test की, उसको कैसे समझा जाए, उसके जो अलग-अलग पैरामीटर्स हैं उनकी नॉर्मल वैल्यूज़ क्या होती हैं। तो शुरू करने से पहले, लेकिन अगर अभी तक आपने हमारा ये चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी कर लें ताकि आपको कोई भी अपडेट मिस ना हो और मैं इसी तरह से अलग-अलग मेडिकल टेस्ट और इन्वेस्टिगेशन से जुड़ी जानकारियाँ आप तक पहुँचाती रहूँ। तो शुरू करते हैं। हमारा पहला जो इसका पैरामीटर है वो है टोटल Bilurubin. इसकी जो नॉर्मल वैल्यू होती है zero point two zero to zero point nine zero milligram per D L होती है। अच्छा, ये जो सारे हम लोग पैरामीटर्स डिस्कस कर रहे हैं इसके बारे में मैं अपने पहले के वीडियो में अच्छे से डिटेल से डिस्कस किया हुआ है मैंने, तो आप उस वीडियो को देखकर बाकी चीज़ों के बारे में भी अच्छे से समझ सकते हैं। हमारा नेक्स्ट पैरामीटर है AST या फिर SGOT, जिसकी वैल्यू 50 यूनिट्स पर लीटर से कम होनी चाहिए। नेक्स्ट है ALT यानी कि SGPT, इसकी वैल्यू भी 50 यूनिट्स पर लीटर से कम होनी चाहिए। नेक्स्ट है GGTP, इसकी वैल्यू 55 यूनिट्स पर लीटर से कम होनी चाहिए। नेक्स्ट है ALP, इसकी वैल्यू 30 टू 120 यूनिट्स पर लीटर होनी चाहिए। मतलब जो भी मैं ये आपको रेंजेस बता रही हूँ, तो जो नॉर्मल वैल्यू होता है ये इनके बीच का होना चाहिए, इसके आगे या पीछे का मतलब इससे कम या ज़्यादा जो होता है वो हमारे शरीर में किसी न किसी बीमारी या तकलीफ़ के टूवर्ड्स इंडिकेट करता है। हमारा नेक्स्ट पैरामीटर है टोटल प्रोटीन, 6.40 टू 8.10 ग्राम्स पर डीएल होना चाहिए। नेक्स्ट है एल्ब्यूमिन, 2.90 टू 4.50 ग्राम्स पर डीएल होना चाहिए। उसके बाद आता है पीटी यानी कि प्रोथ्रोम्बिन टाइम, जो कि 9 टू 12 सेकेंड्स होना चाहिए। ये जो भी रेंजेस मैंने आपको बताए, जो भी रेफरेंस रेंजेस बताएं, ये लैब टू लैब वेरी करते हैं। मतलब एक लैब से दूसरे लैब की रिपोर्ट में थोड़ा पीछे, थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, वो एक नॉर्मल फिनोमिना है, उसके लिए परेशान नहीं होना चाहिए। और ये जो सारे टेस्ट होते हैं बहुत ही सेंसिटिव होते हैं, तो हमेशा एक अच्छे से लैब में ही, एक रिलायबल लैब से ही ये सारे टेस्ट हमें करवाने चाहिए। तो अगर आपको भी ऐसे किसी लैब के बारे में जानकारी चाहिए तो हमारे टीम ने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए एक ऐसी ही लैब का लिंक दिया है जहाँ से आप मदद ले सकते हैं। और मैं फिर से एक बार ये चीज़ रिपीट कर देती हूँ कि जो भी मैंने आपको अभी लैब रिपोर्ट बताई, जो रेंजेस बताएं, एक्चुअली ये तो मैंने शॉर्ट में समझा दिया कि कैसे देखा जाता है। इसके बारे में बाकी जो डिटेल्स है मैंने अपने पहले की वीडियो में डिस्कस की हैं, तो आप वहाँ से जा कर के देख सकते हैं। और अभी जो मैंने बताया उसके अलावा भी अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है या फिर कोई कमेंट है या फिर कुछ भी सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।